हाई दिस दॉक्टर शेशांग बाटवे, फिजीशन एंड कंसलिटेंट एट वी क्लीनिक होमेपेतिक कानपूर आज हम बात करेंगे 47 वर्षी राजस्थान में रहने वाले राम प्रताब जी के बारे में जिनको पिछले एक साल से पाइस की समस्या थी इसमें उनको गुदादार के अंदर और बाहर दोनों ही तरफ मस्य थे अंदर वाले मस्य फ्रेश होने के दोरान सूज जाते थे और उनको स्टूल करने में भी समस्या होती थी बाहर उनको एनलेरिया के चारों तरफ मस्य थे जिनमें सूजन आ जाती थी इसके अलावा फ्रेशोने के दोरान उन्हें दर्द, जलन और चुबन भी महसूस होती थी उनका स्टूल हार्ड होता था जिसकी वज़े से उनको आसानी से स्टूल पास नहीं होता था और गैस की समस्या भी रहती थी दो महिने पहले ऑन्लाइन माध्यम से इन्होंने हमसे और हमारी टीम से संपरक किया और हमको इन सभी समस्याओं से अवगत कराया आज इन सभी समस्याओं में इनको 95-95% तक का आराम है अंदर के मस्य पूरी तरह से ठीक हैं बाहर के मस्यों में थोड़ी सी सूजन बाकी है और कभी कभार चुवन हो जाती है ट्रीटमेंट इनका जारी है फोफुली इनको पूरी तरह से आराम मिल जाएगा आई एम इनका फीडबेक जानते हैं हलो जी राम परताब सिंग जी से बात हो रही है जी नमस्कार सर्व मैं वी क्लीनिक का आम पर बात कर रहा हूं यह कॉल रिकॉर्ड की जारी है ठीक है यह कॉल आपको फीडबेक के द्वारा किया गया है आप जो मेडिसीनियुग्स कर रहे था अब इसे कित्य परसेंट आराम है अराम की पुला है यह फीड़र नहीं गया है अब लगवग आपको ठीकी है बस बागी मस्के है वही आपका नहीं गया है मस्का नहीं गया और जो पट लगा था कट भी छीट हो गया अब लेडिंग आप तो अपनी होती है नहीं सब नहीं सब नहीं सब नहीं सब चलिए अभी देगे खांपें के सब ध्यान देजएगा बाकि जो आपकी जो मस्ते वह भी ठीक हो जाएंगे ठीक है ना शलमसा कनो हो मोँ कोई निर्च खाता नहीं हो और कोई गर्म चीज खाता नहीं हो धंडा चीज खाता हूं चलिए अच्छा अखा मैडिसिन टाइम पर ली जाएगा भी ठीक है अब थोड़ा अब तो यह साम सुगे शाम ले रहा हूं फिल्पिल्पिल चलिए और प्रॉब अगर आपको पाइस फिसर फिश्टुला या पेट से सम्मंदित कोई भी समस्या है तो नीचे दिए गए नमबरों पर कॉल करके हमसे संपर्ख कर सकते हैं अपनी समस्या हमारे साथ शेर कर सकते हैं और घर बैठे ही अपना ट्रीटमेंट लेना स्टार्ट कर सकते हैं कि अपना टूसा मैं अपना सकते हैं यो नीचे में लेना I.